सवाधी अरब से कच्छे तेल की सप्लाई में भारी कमी की गई है ऐसे में भारत के लिए अमेरिका बड़ा उप्शन बनकर उबरा है क्यूकि अमेरिका क्रूड ओल उप्लब्द करने में सक्षम हो गया है अमेरिका पिछले महीने ही सौधी अरब को पीछे छोड़कर भारत को तेला पूर्ती करने वाला दूसरा सबसे बड़ा देश बन गया है रोइटर्स के आंकड़ों के मताबिक दुनिया के बड़े उत्पादकों से भारत का आयात 48 फीसिदी से बढ़कर 5,45,300 बैरल प्रति दिन हो गया है और ये पिछले महीने भारत के कुल आयात का 14 फीसिदी हिस्सा है इसके उलट साओधी अरब से फरवरी में आयात पिछले महीने की तुलना में 42 फीसिदी कम होकर एक दशक के निचले स्थर यानी 4,45,200 BPT था आपको बताने कि BPT मतलब बैरल्स पर डे यानी एक दिन में कितने बैरल्स लिया जाता है साओधी अरब जो लगातार भारत के बड़े अपूर्ती करताओं में से एक रहा है वो जनवरी 2006 से पहली बार फिसल कर चोथे स्थान पर आ गया है गौर्तलब है कि 8,67,500 BPT के पाँच महीने के निचले स्थर पर खरीद में 23 वी सिदी की गिरावट के बावजूद इराक भारत में शीर्स तेल विक्रेता बना हुआ है जिसने हाली में कच्छे तेल की सप्लाई में कटोती की है जिससे तेल कीमतों में बड़ोतरी की उम्मीद की जा रही थी इन हालातों में अमेरिका का रुक बेहत खास है तो आपको बता दे कि एराक जो सबसे बड़ा तेल विक्रेता है भारत के लिए उसके बाद अब अमेरिका हो गया है Bureau Report दुनिया तक